नमस्कार, पहाड़ समाचार में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तराखंड विधानसभा सत्र 23 अगस्त से शुरू होगा। विधानसभा सचिवालय ने सत्र के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। इससे पहले मंत्रिमंडल की बैठक में विधानसभा सत्र आयोजित करने का निर्णय लिया गया था। 23 अगस्त से बुलाए गए विधानसभा सत्र हंगामेदार भी हो सकता है। चुनावी साल होने की वजह से सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्य अपने अपने क्षेत्रों के मुद्दों को उठाएंगे। विपक्ष भी सरकार की घेराबंदी करेगा। वहीं कांग्रेस का तीन दिवसीय विचार मंथन शिविर आज से शुरू हो रहा है। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस का ये शिविर 5 अगस्त तक ऋषिकेश में चलेगा। चुनावी मंथन के इस शिविर में कांग्रेस प्रदेश प्रभारी Devendra Yadav, प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल और चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष हरीश रावत और नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह समेत सभी वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। शिविर में चुनाव से जुड़े मुख्य विषयों पर विधायक, पूर्व विधायक, प्रदेश कार्यकारिणी, सभी जिलाध्यक्ष, सभी कमेटी, अनुषांगिक संगठन विभाग एवं पदाधिकारी प्रतिभाग करेंगे। बता दें कि विचार मंथन शिविर में मैनिफेस्टो के लिए सुझाव, प्रस्तावित मुद्दे व अभियान, प्रस्तावित यात्राएं व सभाएं, चुनाव के दौरान बरते जाने वाली जरूरी एहतियात, चुनाव की तैयारियों के लिए व्यक्तिगत कार्य योजना पर विस्तृत चर्चा व सुझाव लिए जाएंगे। वहीं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर राजनीतिक मुद्दों और विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर चर्चा की है। पार्टी के शीर्ष नेताओं से मुलाकात को लेकर त्रिवेंद्र को कोई अहम जिम्मेदारी मिलने के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के साथ मेरी शिष्टाचार भेंट थी। चार साल मुख्यमंत्री बनाने और केंद्र का भरपूर सहयोग देने के लिए उन्होंने उनका आभार भी व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे समय दिया, मेरे सुझावों को बेहद दिलचस्पी और गंभीरता से सुना है। वहीं उत्तराखंड में कोरोना महामारी का असर कम होने के बाद भी सरकार कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती है। लिहाजा प्रदेश में कोविड कर्फ्यू को 10 अगस्त तक बढ़ा दिया गया है। हालांकि इसमें कोई नई राहत नहीं दी गई है। निजी और सरकारी स्कूलों को कोविड गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करना होगा, जबकि आईटीआई, पॉलिटेक्निक कॉलेज, विवि नर्सिंग संस्थान, मेडिकल संस्थानों के लिए संबंधित विभाग अलग से एसओपी जारी करेंगे। कोविड वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने के 15 दिन के बाद अगर कोई उत्तराखंड आएगा तो उसे आरटीपीसीआर रिपोर्ट की जरूरत नहीं होगी। वह वैक्सीनेशन के सर्टिफिकेट के आधार पर आ सकता है। वहीं उत्तराखंड में कोविड वैक्सीनेशन की रफ्तार लगातार बढ़ती जा रही है। जुलाई में सबसे ज्यादा लोगों का टीकाकरण हुआ है। वैक्सीनेशन के नए आंकड़ों से दिसंबर तक शत प्रतिशत टीकाकरण की उम्मीद बनी है। सरकार ने इकतीस दिसंबर तक 18 वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों को वैक्सीन लगवाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। राज्य सरकार को कोविन पोर्टल पर 31 जुलाई 2021 को अपडेट किए गए आंकड़ों के अनुसार राज्य में अब तक कुल कई लाख से अधिक लोगों को वैक्सीन की डोज भी दी जा चुकी है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Prime tv.